Search on YouTube Agri by Manoj sir, subscribe and press the bell icon.
तो गाइज आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि एग्रोमेट का और एसएमएस का पोस्ट का फॉर्म है वो किस तरह से अप्लाई होता है। तो आपको इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो आप सभी को अगर हमारा वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना और चैनल पर नए हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। तो चलिए हम फॉर्म पर स्टार्ट कर लेते हैं कि फॉर्म किस तरह से होगा। तो सबसे पहले बात करते हैं हम कि जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो जिस भी प्रोजेक्ट की आई है उस प्रोजेक्ट के साथ में दिया होता है, उसके फॉर्म यानी PDF के साथ में दिया होता है। सबसे पहले है कि जो जॉब है उस जॉब के नंबर पूछा है, तो आप सभी को जॉब के नंबर कैसे मिलेंगे वो बता देता हूँ। चलिए पहले PDF में चल लेते हैं। तो गाइज ये है PDF. इस PDF के अंदर सबसे ऊपर ही ऊपर आप सभी को यहाँ पे लिखा हुआ है जॉब के नंबर, वो उसके अंदर लिखने हों। उसके बाद में सेकंड पे लिखा है कि पोस्ट अप्लाइड फॉर, आप जिस भी जैसे SRF है, JRF है, फील्ड असिस्टेंट है, उसका नाम लिख देना है कि इस पोस्ट के लिए हम अप्लाई कर रहे हैं। उसके थर्ड नंबर पॉइंट पे आता है बात ये कि नेम इन ब्लॉक लेटर, यानी कि कैपिटल अक्षर में लिखना है आपको, अपना नाम है वो कैपिटल अक्षर में लिखना है। जैसे मेरा नाम मनोज है तो मनोज पूरे यानी कि कैपिटल अक्षर में लिखना है। उसके बाद में अपने फादर का नेम लिखना है। फिर उसके बाद में आप मेल है या फीमेल है वो आप लिख देना है कि जैसे मेल है तो मेल लिख देना। उसके बाद में सिक्स पे यहाँ पे कॉन्टैक्ट नंबर पूछे हैं तो कॉन्टैक्ट नंबर अपने यहाँ पे लिख दीजिए। गाइज यहाँ पे ये फॉर्म है वो पहले आप सभी को प्रिंट निकलवाना है। प्रिंट निकलवाने के बाद में आप सभी को ये फॉर्म अपने हाथ से भरना है। उसमें बेनिफिट ज़्यादा ये होता है कि अपने हाथ से भरा होता है, उसमें मिस्टेकिंग बहुत कम होती है और अपने हिसाब से क्लियर भर लेते हैं। उसके बाद में कॉन्टैक्ट नंबर है, यहाँ पे ईमेल लिखा है तो ईमेल की जगह आप जीमेल भी लिख सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। यहाँ पे अपनी एक फ़ोटो भी लगानी ज़रूरी है, उस फ़ोटो पे अपना सेल्फ अटेस्टेड ज़रूर कर दें। और उसके बाद में यहाँ पे आपका एड्रेस पूछा है आठ और नौ दोनों नंबर में, तो आप सभी एड्रेस है वो अपना फुल फिल कर देना है। अपनी पिन कोड है अपने एरिया के है, जैसे अलग अलग है अलग अलग एरिया के, जैसे तैंतीस तैंतीस पचास जीरो एक है या किसी का अलग है तैंतीस जीरो एक है, तो ऐसे अलग अलग सभी एरिया के हैं तो उन सभी के वहाँ का लिखना है। उसके बाद में है दस नंबर पे नेशनैलिटी, यानी कि हम इंडियन हैं तो इंडियन लिख देना है। उसके बाद में बात करते हैं मैरिज स्टेटस, यानी कि आप मैरिड हो या अनमेरिड हो, तो आप अनमेरिड हो तो अनमेरिड लिख दो। उसके बाद में यहाँ पे पूछा है कि आप एस सी एस टी से अगर बिलोंग करते हो तो अपना कास्ट सर्टिफिकेट लगाना है, तो आप अपने अगर ओ बी सी में या जनरल में हो तो अपनी कास्ट लगा दो। यहाँ पे अपना ओ बी सी है या एस सी एस टी है जो भी है अपनी कैटेगरी वो लगानी है। अब आगे क्या पूछा है, अपनी डेट ऑफ बर्थ है तो अपनी डेट ऑफ बर्थ है वो लगा देनी है। चौदह नंबर में क्या पूछा है कि age as on interview date, यानी कि आपका जो प्रोजेक्ट आता है उस यानी प्रोजेक्ट के साथ में आपके इंटरव्यू की डेट है वो आती है कि इस डेट को आपका इंटरव्यू है, तो उस डेट के दिन आपकी जो एज है वो कितने ईयर के हो जाते हो आप वो लिखना है। तो आप इसके अंदर अब अब आता आगे महत्वपूर्ण टॉपिक पंद्रह नंबर में अपनी क्वालिफिकेशन। देखिए गाइज, अपने पास जिस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं, जैसे SRF की आती है मास्टर डिग्री यानी कि B A M S C agriculture, और जो फील्ड असिस्टेंट की आती है, JRF की आती है वो आती है B S P B S C पे, और एग्रोमेट की आती है वो ट्वेल्थ पास पे। कई बार एल डी सी की भी भर्ती आती है जो कि ऑफलाइन फॉर्म होता है, उसके भी यानी ट्वेल्थ पास में ये भर्तियाँ आती है। तो उसमें आप सभी को क्या काम करना है वो भी बता रहा हूँ। सबसे पहले क्या है कि सब्जेक्ट पूछा आपका, टेंथ क्लास में ऑल सब्जेक्ट लिख दो। ट्वेल्थ में अगर आप एग्रीकल्चर से फॉर्म अप्लाई कर रहे हो तो एग्रीकल्चर लगा दो। अगर आप किसी जैसे कोई एल एस सी की प्राइवेट जॉब है तो आप उसमें बायोलॉजी सब्जेक्ट है तो बायोलॉजी लगा दो। उसमें ज़रूरी नहीं है कि आपके पास में जैसे एग्रीकल्चर वालों के पास में तो एग्रीकल्चर, बायोलॉजी और कैमेस्ट्री तीनों सब्जेक्ट लगाएं, तो ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है, आप सभी ओनली एग्रीकल्चर लगा दो, बेटर है। अगर आपके पास में बीएससी है तो बीएससी लगा दो, बीएससी एग्रीकल्चर। अगर आपने एमएससी किया है हॉर्टिकल्चर से, एग्रोनॉमी से, एनिमल साइंस से या प्लांट पैथोलॉजी से, जैसे जेनेटिक्स से, तो उनका नाम लिख दो। देखिए अदर क्वालिफिकेशन है, अदर क्वालिफिकेशन में आपको क्या लिखना है, R S C I T. Rajasthan वालों के लिए R S C I T computer diploma आता है, जैसे हरियाणा वालों के लिए अलग होता है, यूपी वालों के लिए अलग होता है, तो उनका छत्तीसगढ़ वालों के लिए अलग होता है, तो वो अपना कंप्यूटर का है। अगर मांगा है तो उसके बारे में लिख दो, अगर आपके कोई पास में कोई अदर क्वालिफिकेशन है तो उसके बारे में लिख दो। अब बात करते हैं सबसे पहले टेंथ की और ट्वेल्थ की। तो आप जिस बोर्ड से या यूनिवर्सिटी से करके उस बोर्ड का नाम लिख देना है। पासिंग ईयर पूछा है तो यहाँ पे पासिंग ईयर है, जैसे आपकी दो हज़ार अठारह में हुई है या दो हज़ार बीस में हुई है, तो आप उनकी सन है वो लगा देना है। अब देखिए काफ़ी महत्वपूर्ण टॉपिक यह है कि duration of course in year, यानी कि टेंथ क्लास करने में आपको कितना टाइम लगा और ट्वेल्थ क्लास कराने में कितना टाइम लगा और बीएससी करने में कितना टाइम लगा। तो अब यहाँ पे देखिए एमएससी करने में कितना टाइम लगा। तो यहाँ पे जैसे मैंने अब फॉर्म अप्लाई किया कि जैसे मैंने टेंथ भर दिया, ट्वेल्थ भर दिया, बीएससी भर दिया और एमएससी भर दिया। तो अब यहाँ पे हमारा क्या होता है कि बोर्ड या university S K R U university Bikaner आ गया यहाँ पे, और यहाँ पे ट्वेल्थ आ गया R B S C Rajasthan, हम राजस्थान वाले हैं तो राजस्थान का बता रहा हूँ। अब यहाँ पे ईयर है वो ईयर भी लगा दिया। अब बात करें ड्यूरेशन का, तो टेंथ में एक ईयर हो गया, ट्वेल्थ में एक ईयर हो गया और बीएससी में फोर ईयर हो गया, और एमएससी में क्या करना है टू ईयर हो गया, तो टी टू ईयर का लगा सकते हो। उसके बाद में मैक्सिमम यानी कि आपके पास में कितने नंबर में से कितने नंबर आए हैं, जैसे ट्वेल्थ के अंदर कितने सब्जेक्ट होते हैं, छः सब्जेक्ट होते हैं, तो छः सौ में से कितने नंबर आपके आए हैं पहले तो मैक्सिमम नंबर है, जैसे 600 का होता है तो 600 नंबर लिखो, उसके बाद में कितने नंबर आए हैं आपके, जैसे आपके 400 नंबर आए हैं या 500 नंबर आए हैं तो आप वो नंबर लिख देना है। इस तरह से हमारा ये लास्ट वाला टॉपिक रहा कि आपके परसेंटेज कितने हैं, तो आपके पिचहत्तर परसेंट है तो पिचहत्तर परसेंट लगा दो। जैसे यहाँ पे मेरे मान लो सेवेंटी टू परसेंटेज है, उसके बाद में ट्वेल्थ में सेवेंटी थ्री परसेंटेज है, उसके बाद में बीएससी के लगा दो और एमएससी में इतने परसेंटेज मेरे हैं वो लगा दो। अब बात करते हैं सबसे महत्वपूर्ण आगे टॉपिक कि अगर हम SRF का फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं तो उसके बाद में आपसे मांगा गया है कि क्या आप नेट से क्वालिफाई हो, यानी अगर हाँ तो येस पे टिक करना है, यहाँ पे येस लिखा है, अगर नहीं तो नो। फिर क्या इसमें भरने की अगर नो है तो कोई ज़रूरत नहीं है। अगर आपने नेट क्वालिफाई किया है तो किसमें किया है, A S R B NET, C S I R NET, U G C NET, तो आप किससे किए हो या उसके बारे में बताना है। और उसके बाद में आप सभी का बताना है कि आपका क्या क्या किस हिसाब से वो उतना बताना है। अगर आपने कहीं पे भी जॉब की है पहले, इससे पहले गवर्नमेंट जॉब की है, उसको रिटायर हो रखी हो, उसके बारे में अगर भरना है, या प्राइवेट की है तो उसके बारे में अगर फॉर्म भरना है तो आप इसमें लिखना है कि हमने ये जॉब की है, उस जॉब का नाम ये है, इस डेट को हमने ज्वाइन की थी और इस डेट को छोड़ दी थी, और टोटल इतने दिन तक हमने यानी कि टोटल जो जॉब है वो कर ली थी। तो यहाँ पे इतना सा करना है। अगर आपने कोई भी जैसे एमएससी में हमने आ, किसी वेराइटी को रिलीज किया है या जैसे बुक लिखी है तो उसका नाम है यहाँ पे लिख देना है। आपके बाद में यहाँ पे इतना लिखना होगा। अब उसके बाद में बात करेंगे लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट अटैच, यानी कि अटैच, आपके क्या क्या डॉक्यूमेंट अटैच कर रहे हो। तो सबसे पहले आपको क्या अटैच करना था, टेंथ क्लास। यहाँ पे सबसे महत्वपूर्ण टॉपिक ये बता रहा हूँ कि जो जो पहले लिखा हो, जैसे टेंथ आता है तो पहले टेंथ, फिर ट्वेल्थ, फिर बीएससी, फिर एमएससी, फिर आपके पास में आरएससीआईटी है। और उसके बाद में क्या लगाना है आपको, कास्ट सर्टिफिकेट लगाना है, फिर ओरिजिनल रेजिडेंस है, रेजिडेंस है यानी कि मूल निवास है वो आपका लगाना है। इस तरह से हो गया आपका। फिर यहाँ पे अपनी डेट है, जिस डेट को आप अपना फॉर्म भेज रहे हो उस डेट का लगाना है और यहाँ पे अपने सिग्नेचर है वो लिख देने हैं। इतना सा काम हो गया। उसके बाद में क्या काम कर, उस फॉर्म को स्कैन कर लेना है और स्कैन करके उस फॉर्म को, यानी कि एक पॉलीथीन आती है जो जिस टाइम फॉर्म भरना होता है तो हम जिस जहाँ से स्कैन करवाना होता है तो वहाँ से बोल के उसको पॉलीथीन को ले लेना है और उस पर अपना जो एड्रेस है, जिस एड्रेस पे भेज रहे हैं उस एड्रेस को लगा देना है। गाइज यहाँ पे कई बार डीडी बनाना भी होता है तो डीडी वो बैंक से बनती है, वो भी बनवा सकते हो, लेकिन प्रोजेक्ट बेस पे आती है उनमें डीडी वाला काम नहीं होता तो आप भेज सकते हो। अदरवाइज़ यहाँ सबसे पहले बात यह कि आपको भेजेंगे कैसे, तो यहाँ पे कोटा एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी ने अभी हाल फिलहाल में J R F, S R और फील्ड असिस्टेंट की वैकेंसीज निकाल रखी है, तो उसका ऑफलाइन फॉर्म है, तो यहाँ पे एड्रेस दिया है, तो आप उस एड्रेस पे ऑफलाइन फॉर्म है वो भेजना होगा। और यहाँ पे आप सभी का फिर इन्फॉर्म कर दिया जाएगा कि आपको, यानी इन्फॉर्म नहीं किया जाए तो भी आपको पता होना चाहिए कि इस डेट को इंटरव्यू आपको वहाँ पे पहुँचना है और वही डॉक्यूमेंट लगाए हैं, वही डॉक्यूमेंट वहाँ पे फेस टू फेस लेके जाने हैं। तो सिंपल सा यही तरीका है। अगर हमारी वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक कीजिए। अगर आप सभी को कोई भी इससे रिलेटेड वीडियो चाहिए तो आप सभी कमेंट कर देना, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना ताकि लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। धन्यवाद।